जी, exercise 17.2, इस वीडियो के अंदर हम वो सीखने जा रहे हैं, 17.2 exercise का जो first question है, वो मैंने आप लोगों के लिए लिखा है, उसके अंदर वो कह रहे हैं, draw the bisectors of the angle and confirm their concurrency, actually question तो कुछ और है, लेकिन actual उसके अंदर हमने देखना क्या है, हमने triangle construct करने के बाद, जो उनके angles होंगे, उनके bisectors लेने, और bisectors को देखना है के वो concurrent है या नहीं, तो question यह, construct the following triangles, A, B, C, draw their bisectors of their angles and verify their concurrency, तो हम क्या करेंगे, पहले triangles बनाएंगे, triangle के अंदर 3 angles हैं, आप लोगों को पता ही है, उन 3 angles के फिर हम bisectors लेंगे, bisectors लेने के बाद हम देखेंगे कि क्या वो concurrent है या नहीं, अब पहले आपको सीखना चाहिए कि एक angle का bisector लेते कैसे है, suppose आपके पास यूँ एक triangle बन रही है, कुछ थोड़ी सी बड़ी कर लेते हैं, ये वली, और इसका एक angle जो इस point के उपर, अगर आप compass को रखो, इस point के उपर, और यहाँ पर एक arc ड्रा कर लो, ये, तो ये उसका angle हो गया, अब इस point के उपर रखके एक arc ड्रा कर लीजे, इस तरह से, similarly फिर इस point के उपर रखके, compass एक arc ड्रा कीजिए, इस तरह से, अब इस center को, जहां पर ये दोनों arc से एक दूसरे को intersect कर रही है, इस center के साथ, अगर आप join कर देते हैं, तो इसको हम बोलेंगे, angle by sector of A, ये अगर angle A है, इसी तरह B angle भी होगा, तो आप इसी तरह मानते हुए, एक arc ड्रा करेंगे, वो इन दोनों को कहीं ऐसे cut कर रही होगी, अब फिर ये point B इस जगह पर रखके, आप एक arc ड्रा कीजिए, और इसी तरह जहां पर यहाँ intersect कर रही है, ये arc यहाँ पर जोईन करेंगे, तो फिर इन दोनों को join कर लीजिए, तो ये bisector होगा angle B का, similarly, आप तीसरा भी बनाते हैं, अभी हम इसी को join करेंगे, लेकिन यहाँ से सीखा हमने क्या, कि angle का bisector कैसे बनाना है, जिस angle का bisector बनाना है, उस vertex के ओपर, आप compass का mid रखिए, like pin रखिए, और एक arc ड्रा कर लीजिए, जो उसके दोनों terminals को, उस angle के दोनों terminal arms को intersect करें, जै जैसे ये terminal arm है, एक और एक ये terminal arm, तो यहाँ पर रखिए, जब आप एक arc ड्रा करोगे, यहाँ पर रखने के बाद, तो कुछ ऐसे, तो उसने इस जगह इस terminal arm को cut किया, और इस जगह पर इस terminal arm को cut किया, अब यहाँ पर आपने वही compass, यहाँ पर रखिए, इस point के ओपर रख के draw करेंगे, तो यहाँ पर आजाएगी, फिर यह दोनों arcs जहाँ पर एक दूसरे को cut कर रही होंगी, वो उसका क्या होगा, टर्मिन, आ, angle bisector होगा, चले, move करते हैं, इसके solution की तरफ देखते हैं, तो आपको given information, यह तीन parts दिया हुए, question number one के अंदर, वो तीन ही पार्ट से की जैसे हैं, उन में से मैं कोई एक आप के लिए try कर रहा हूँ, जैसे मैं try कर रहा हूँ, second part, second part के अंदर आपको given information में दिया हुए, AB, 4.2 cm, BC दिया हुए, 6 cm, CA दिया हुए, 5.2 cm, और तीन lengths दिवी हों, तो आप कैसे triangle बनाते हो, वो आप लोगों को पता ही है, सबसे पहल A से, B जो है, यह 4.2 cm आ गया, और यहां पर मैं यह लिखूँगा, solution के अंदर जो first step होगा, take a line segment, take a line segment of 4.2 cm, line segment AB लिख लिजे, AB of 4.2 cm, अब उसके बाद, आपको चाहिए, BC 6 cm का, तो आप यहां पर, यह point B को center मानते होए, 6 cm तक compass को open कीजिए, और 6 cm radius की, एक arc ड्रा कर लिजिए, तो 6 cm की अगर आप एक arc ड्रा करते हैं, तो वो कुछ यूँँ बन जाएगी, यहां तक आ जाएगी आपके पास, suppose यह वली बन र B as a center, B as a center, draw an arc of 6.2 cm of radius, arc of radius 6.2 cm, जो आपने draw करी, बिलकुल इसी तरह से, third point के उपर अब क्या कर लिजिए, आप point A को center मानते होगे, 5.2 cm की एक arc ड्रा कीजिए, point A को अगर center मानेंगे, तो वो कुछ यह बन जाएगा, और इन दोनों ने देखा होगा आपने, के एक दोनों को intersect कर रही हैं, suppose जहां पर यह intersect कर रही हैं, उसको मैं point C का नाम दे देता ह हूँ, तो अभी आप ने जो तीसरे step में काम किया, वो भी आप यह लिख लिजिए, taking B, taking A as a center, taking A as a center, draw an arc of radius 5.2 cm, 5.2 cm, which cut, which cuts the first arc, first arc at C, point C के उपर उसने cut किया, अब आप क्या किजिए, point C को join किसके साथ करेंगे, A के साथ भी, और point C को join करेंगे आप, B के साथ भी, by the way, straight line से होनी चाहिए, वो आपके पास ruler होगा, मेरे पास अभी है नहीं, तो मैं ऐसे ही बना रहा हूँ, तो यह C point को A और B से join करन joining, यह भी step में लिख लिए, joining C to A and B, we have a required triangle, we have required triangle, तो यह triangle बन गई, अब हमें क्या प्रूफ करना है, draw the bisectors of angle and confirm their concurrency, तो आपके पास 3 angle आपको नदर आ रहा है, एक angle B है, और similarly एक angle आपके पास A है, और एक angle आपके पास C है, तो बिलकुल उसी तरह से इसके bisectors बनाएए, अगर इसका मैं bisectors बनाता हूँ, तो यहां पे फिर compass रखके और यहां पे compass रखके दो arcs बनेगी, और वो अगर मैं join करता हूँ, तो फिर मेरे पास ये angle bisectors, कु हूँ, तो वो मेरे पास कुछ बन जाएगा, यहां पर बिलकुल similarly इन दोनों को join किया, तो यह वला, एक मेरे पास angle bisector ये बन गया, तो दूसरे पार्ट के अंदर अभी हमने क्या किया, दो angles, angle A और angle B के right bisector लिए, वो angle A और angle B के bisectors लिए, दो जो दोनों एक दूसरे को intersect कर रहें, चले मैं उसको point O का नाम दे देता हूँ, तो यह step आप ले लिखी जी यह पांचवे नंबर बे, taking bisector of angle A, taking bisector of angle A, फिर मैंने लिया, bisector of angle B and angle B, which cuts, which cuts the bisector of angle A, bisector of angle A at point O, अच्छा पहले step में मैंने क्या किया, के angle A का bisector लिया, O A, और फिर दूसरे step के अंदर मैंने क्या किया, angle B का bisector लिया, O B, जिन्हों ने एक दूसरे को, यह दोनों bisector's ने एक दूसरे को point O के ओपर cut कर दिया, अब जो सात्मा और इसका final होगा, आपके पास step, आप देखिए angle C का भी bisector उसी तरह लिजिए, point C को center मानते होए एक arc पहले draw कर लिजिए, तो वो कुछ इस तरह से अगर आपके पास आएगी arc, वो कुछ ऐसे आएगी, तो यह arc बनी, अब इस arc को रखके, अगर यहां पे एक आप arc draw करते हो, इसको center मानते होए, फिर इस point को center मानते होए भी, अगर एक इसी तरह से आप arc draw करते हो, तो यह आपके पास actually बन गया वो point, जो इस angle का bisector होगा, और उसको भी आप angle bisector बना के देखिए, तो क्या, वो उसी point से गुजर रहे है, जैसे यहां पर point O में से ही गुजर रहे है, तो इसका मतलब यह हु हुआ के हां भई, इसके angle bisector, जो वो एक ही point के उपर, concurrent है, और concurrency confirm होगी, अब यहां पर हम यह लिखेंगे, now taking bisector of angle C, taking bisector of angle C, which and observe that, and observe that, it also passes through, it also passes through point O, hence, here thus, the angle bisectors of triangle, are concurrent angle bisectors of triangle A, B, C, are concurrent, मतलब यह तीनो एक ही point के उपर है, एक दूसरे को cut कर रहे हैं, तो फिर concurrent हुए, are concurrent, which confirm their concurrency, which confirm, their concurrency, inside the triangle, inside the triangle, तो भाया, इतना सा, ये question था, छोटा सा, मज़धार सा, आपको बहुत ज्यादा इसमें, वो engineering करने का मौका मिलेगा, अगर आप compass को use करना, जान गए हो तो, और इसी तरह इसके बाकी दो पार्टस भी हो जाएंगे, क्योंकि दूसरे पहले पार्ट के अंदर भी उसने तीन length दी वी हैं, और तीन length के साथ इसी तरह से आप triangle कंसर्ट करेंगे, जो third part है, उसके अंदर दो length और एक angle दिया हुआ है, और वो दो lengths और एक angle के साथ कैसे triangle बनाई जाती है, वो हम इसी 17.1 के first question के अंदर सीख चुके हैं, और उसके बाद आपने बाकी bisectors angle के इसी तरह से draw करने के बाद, आपने उन तीनों bisectors को check करना है, either these three bisectors of angles are meet at a single point, and if there would be the case, then we are in position to say that the bisectors of the given triangle are concurrent. Question number two की तरफ चलते है, यहां पे कहरे है, construct the following triangles P, Q, R, draw their altitudes and show that they are the concurrent. यह थिलिजबे पर श्तरक सान पर घ्ट दो, चाने पर ढमें दोगफा जो, रहां उन्यावद, यहाँद, लिज़बे रीजार जिसे प्रिज़द, रूबे यहां चाना है, आपने वहां दो चलते हैं, इस्ज़दों और वोबेशने तर से उन्म्हां राद, आपने थाद